स्वागत है दोस्तों आपका आपके ही चैनल हिंदी मेडिसिन रिव्यूज़ में। मैं हूं आपके साथ अनीस भारती और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Alkakem 100 ml liquid के बारे में। तो दोस्तों आइए जान लेते हैं कि Alkakem 100 ml liquid क्या इसके इस्तेमाल है, कैसे इसको लेना चाहिए और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। <coughs> दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Alkakem प्लस लिक्विड के बारे में। तो दोस्तों चलिए इसकी हम पैकिंग की अगर हम पहले बात कर लेते हैं तो दोस्तों ये है तो Alkem कंपनी का जो एक ब्रांड है मैक्सियो, उसका बनाया हुआ है और ये 100 ml के पैक में अवेलेबल है मार्केट के अंदर। और दोस्तों इसका प्राइस अगर हम प्राइस की अगर हम बात करें 100 ml से 100 ml liquid के प्राइस की अगर हम बात करें तो इसका प्राइस है पैंसठ रुपये। और दोस्तों इसके अंदर क्या कंटेंट है, क्या इसके अंदर ड्रग है कंपनी ने डाला हुआ, तो आइए देख लेते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर है तो disodium hydrogen citrate BP में अवेलेबल है और सिरप बेस है। तो आइए दोस्तों अब हम इसके यूजेस, साइड इफ़ेक्ट और इसे कैसे लेना है इस बारे में बात कर लेते हैं। तो दोस्तों Alkakem प्लस सिरप या फिर Alkakem plus Alkakem plus liquid उस कंडीशन में यूज़ करते हैं जब आपके पेट में जलन होने स्टार्ट हो जाती है या फिर पेट में स्वेलिंग आना शुरू हो जाती है या फिर या फिर है तो आपको है तो यूरिनरी का जो ट्रैक का इन्फेक्शन है, मतलब यूरिन में जलन यानी कि पेशाब में जलन होती है, उस सूरत में आप है तो Alkakem प्लस सिरप को या फिर Alkakem प्लस लिक्विड को यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों हर तरह के यूरिन इन्फेक्शन के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि यूरिन करते समय आपके यूरिन में जलन होना यानी कि पेशाब में जलन होना या फिर रुक रुक के पेशाब बाहर आना, तो उस कंडीशन में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि लेडीज़ में अक्सर ये इन्फेक्शन ज़्यादा होता है, तो आप है तो इस सिरप को है तो लेडीज़ के लिए भी दे सकते हैं। दोस्तों यूरिन इन्फेक्शन लेडीज़ में अक्सर ज़्यादा होता है, तो उस कंडीशन में भी आप लेडीज़ को दे सकते हैं और इसका बेहतर रिज़ल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो आइए दोस्तों अब हम इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों Alkakem प्लस लिक्विड आपको पीने के बाद अगर आपको बहुत ज़्यादा यूरिन आ रहा है तो आप इस सिरप को या इस लिक्विड को बंद कर दे। और दोस्तों उसी के साथ साथ आपको है तो नाउशिया हो सकती है, मतलब वोमिटिंग हो सकती है, नाउशिया हो सकती है, चक्कर भी आ सकते हैं और हेडेक भी हो सकता है। उसी के साथ साथ आपका जो गला है मतलब माउथ है, ये सूखा पड़ सकता है और दोस्तों ड्राइनेस हो सकता है। और दोस्तों आपको बता दूं कि आपको इसके इसके साइड इफ़ेक्ट में एक ये भी है कि आपकी स्किन पर इससे रैशेस आएंगे, खुजली आना स्टार्ट हो जाएंगी और ये खुजली तो कुछ ही देर के लिए होती है। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपको है तो इस लिक्विड से कुछ और साइड इफ़ेक्ट होते हैं तो अपने नज़दीकी डॉक्टर से या फिर अपनी फैमिली डॉक्टर से इस बारे में कंसल्ट ज़रूर करें। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आपको Alkakem प्लस लिक्विड है तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही लेना है। और दोस्तों आइए अब इसके साथ में क्या सावधानियां बरतना चाहिए ये सिरप को या ये लिक्विड को लेने के बाद। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप है तो इसके साथ कोई और मेडिसिन ले रहे हैं तो वो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही ले, वही आपको इसके बारे में बता सकता है कि आप इसके साथ कौन सी दवा ले, कौन सी दवा ना ले। चूँकि दोस्तों हम भी हम फार्मासिस्ट भी इस बारे में बता सकते थे, लेकिन आ, कैसा होता है कि पेशेंट को जब तक हम अपनी आंखों से देख नहीं सकते, हम बता नहीं सकते कि इसके साथ आपके लिए कौन सी दवा सूट होगी या कौन सी एंटीबायोटिक सूट होगी या फिर कौन सी मल्टीविटामिन सूट होगी। तो आप है तो इसके साथ अगर कोई और दवा लेते हैं जैसे कि बीपी शुगर की, तो अपने डॉक्टर की सलाह के बाद ही इस सिरप को या इस लिक्विड को ले। तो आइए दोस्तों अब हम इसके डोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपके पेट में जलन हो रही है तो आपको है तो यानी कि आप अगर अडल्ट है तो अडल्ट व्यक्ति के लिए ये है तो दस एम एल आधे गिलास पानी में सुबह में एक, दोपहर में एक और शाम में एक बार लेना है। मतलब आपको तीन टाइम इसको लेना है आधे गिलास पानी में दस एम एल। और दोस्तों अगर आप कोई बच्चे को देना चाहते हैं, यानी कि पाँच साल से लेकर दस साल के बीच के बच्चों को देना चाहते हैं, तो आपको है तो पाँच एम एल सुबह दोपहर शाम आधे गिलास पानी के अंदर डालकर इसको पिलाना है, तभी आपको इसका बेहतर रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों ये था Alkakem प्लस लिक्विड का एक छोटा सा रिव्यू। तो दोस्तों ऐसे ही आने वाले बहुत से मेडिसिनल प्रोडक्ट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को भी दबा दें। और दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में बताएं और इस वीडियो को और ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें और चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नई मेडिसिन के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त।